Hello, Good Morning Everyone Today is our English class For class, Prep Today is our topic What's come after, before, in, between हमारा सबसे फर्स्ट है What's come after After means होता है बाद में बाद में क्या आएगा यहाँ पर मैंने Smalls letter लिखे हैं अब देखो हमारा सबसे फर्स्ट C C के बाद में क्या आएगा C के बाद में क्या लिखा हुआ है D तो हमने यहाँ पर D फिल किया वैसे ही G के बाद में क्या आएगा M के बाद में क्या आएगा S, B, H, U, W, O, O, D इनके बाद में क्या आएगा वो आपको यहाँ पर फिल करना है Next What's come before Before means पहले पहले क्या आएगा D तो हमने यहाँ पर D फिल किया तो N, S, D, K, T, P, J, X, J यहाँ पर इनसे पहले क्या आएगा वो आपको यहाँ पर फिल करना है Next What's come in between Between means बीच में बीच में क्या आएगा D और F D और F के बीच में क्या है E तो हमने यहाँ पर E फिल किया J और L के बीच में क्या आएगा K तो हमने यहाँ पर K फिल किया G और I के बीच में क्या आएगा H U और W के बीच में V X और Z के बीच में Y P और R के बीच में Q M और O के बीच में N A और C के बीच में B यह सब आपको ऐसे फिल करने है थैंक यू